गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, देखिए इस वीडियो में हम जो आपकी एमएससी फर्स्ट ईयर में एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथ बनता है Real analysis, इसका जो सेक्शन सेकंड है उसमें एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टेस्ट बनता है Dirichlet's test. हम उसका स्टेटमेंट के साथ proof करेंगे। देखिए बिल्कुल इजी टेस्ट है, आप समझते जाइए। और हाँ, अब अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी चैनल पे आपको एमएससी फर्स्ट से फाइनल तक की सभी थ्योरम्स बिल्कुल इजी वे से प्रोवाइड होंगी। चलिए स्टेटमेंट के साथ इसका proof करते हैं। देखिए स्टेटमेंट क्या कहती है, the series, series summation a n x b n x is, is uniformly convergent, uniformly in close interval a b if, if देखिए यहाँ पे जो एबल टेस्ट किया था उसमें हमने थ्री कंडीशंस वेरीफाई किया था, इसमें हम सिर्फ टू कंडीशंस वेरीफाई करेंगे। देखिए बिल्कुल इजी है, याद रखना। इसमें ये तो ए एन एक्स तो सीरीज है और बी एन एक्स आपकी जो है सीक्वेंस है, ठीक है। इसमें जो बी एन एक्स आपकी सीक्वेंस है, फर्स्ट कंडीशन क्या है, जो आपकी सीक्वेंस है बी एन एक्स सीक्वेंस है, एक तो ये पॉजिटिव होनी चाहिए, B positive, monotonic decreasing and converging, converging to zero. क्या होना चाहिए, जो बी एन एक्स है आपकी सीक्वेंस है वो एक तो पॉजिटिव होनी चाहिए, मोनोटोनिक डिक्रीजिंग होनी चाहिए एंड कन्वर्ज करना चाहिए उसको, किसको, जीरो को। एंड सेकंड कंडीशन देखिए, सेकंड कंडीशन में क्या कहता है, जो आपकी सीरीज है उसका mod f n x, it means this one also equal to mod of summation, जो आपका यहाँ पे कह सकते हैं आर है उसकी value one to n, running from one to n a r x, जो अगर आप यहाँ पे ऐसा आर लेते हो ना तो यहाँ पे भी थोड़ा इंप्रेशन अच्छा रहता है, ऐसा ही आर लीजिए कि mod value less than some constant number के लिख सकते हैं, where, where k is a some constant number independent on x and, and every value of x, x lie between, between close interval AB. देखिए ये जो आपकी दो कंडीशंस हैं ये वेरीफाई हो जाएं then Dirichlet test आपका वेरीफाई हो जाता है। फर्स्ट कंडीशन क्या है, जो सीक्वेंस है आपकी पॉजिटिव मोनोटोनिक डिक्रीजिंग होनी चाहिए एंड कन्वर्ज करनी चाहिए जीरो को। हम लास्ट में ये स्टेप लेके चलेंगे, बी एन एक्स को कन्वर्ज कराएंगे जीरो के, और याद रखना जब जीरो के ऊपर कन्वर्ज कराते हैं तो उसकी मोड value जो है सम कांस्टेंट एप्सिलॉन, एप्सिलॉन एक पॉजिटिव नंबर होता है उससे लेस ही लेनी होती है। And second condition f n x is equal to summation the value of r running from 1 to n a r x less than sum k, k be the some constant number independent of x, x से इंडिपेंडेंट लेना है एंड जो x है वो कहाँ पे लाई करता है आपका ए बी इंटरवल के बीच में। ये तो थी इसकी स्टेटमेंट। चलिए इसका proof करते हैं, बिल्कुल इजी है। इसमें proof में आप देखिए, अब देखो मैं बताता हूँ आपको आगे कैसा करेंगे इसको, बिल्कुल इजी है। अब इसका proof कर लेते हैं, देखिए क्या करेंगे। Proof, proof लेट मान के चलते हैं R N P X be the partially, partially remainder, हम आर एन देखो R N P X be the partial remainder, partially remainder of the series summation A N X B N X. R N P X को आप पार्शियली रिमाइंडर लेंगे किसी सीरीज का जो आपको सीरीज गिवन थी स्टेटमेंट में, and F N P X be the partial remainder remainder of the series, series summation a n x. जो ये एक ही सीरीज ली है ए एन एक्स, इसका partial remainder F N P x लेना है आपने, ठीक है। And, and S N be the sum of all numbers, ठीक है। एस एन क्या लेना है, सम लेना है किसका, all numbers, all N numbers कह सकते हैं यहाँ पे, एन नंबर्स, ठीक है। अब देखिए आप इसका आगे क्या करना है, हम देखिए ये लेके चलेंगे यहाँ से, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ये लेके चलेंगे जो पार्शियली रिमाइंडर है आर एन पी एक्स का। देखिए इसको कैसे शो करना है, आप कैसे शो करेंगे, बिल्कुल इजी है, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है ये। देखिए यहाँ पे जो आप सीरीज लेके चलेंगे, क्या लेके चलेंगे, आर एन पी एक्स, जो ये आप सीरीज लेके चलेंगे इसकी वैल्यूज लेंगे आप, क्या लेंगे, ए एन प्लस वन। चूंकि आपके पास सीरीज थी summation a n x b n x, ये आप सीरीज लेके चले थे, तो यहाँ पे आप आर एन पी एक्स को क्या लेंगे, a n plus one x b n plus one x, ये आप सीरीज लेके चलेंगे up to so on plus a n plus two x b n plus two x plus up to so on plus a n plus p x b n plus p x, ये आप सीरीज लेके चलेंगे। But you know that a n plus one का जो पार्शियली सम है उसको आप किससे रिप्रेजेंट करते थे, एफ एन पी एक्स से रिप्रेजेंट करते थे। तो ए एन पी एक्स को आप रिप्लेस कर दीजिए f of, f of n plus one x minus f of n x, f of n x bracket b n plus one x plus f of n plus, देखिए यहाँ पे टू है तो यहाँ पे टू लिखिएगा, एन प्लस वन है तो आप यहाँ पे टू कर लीजिएगा, f of n plus two minus f of n plus one. इसके बाद आप लिखिएगा, देखिए यहाँ पे b n plus one x है तो यहाँ पे आप b n plus two x लिखिएगा, b n plus two x plus up to so on plus, इस value को आप रिप्लेस कर दीजिए, this one also equal to f of n plus p plus one x. देखिए यहाँ पे क्या है, एन प्लस पी है तो पी ही लीजिए, बट जो नेक्स्ट टर्म लीजिए आप इससे कम लीजिएगा, माइनस वन कर दीजिएगा, x into b n plus b n plus p x, is it right. देखिए this one also equal to R n p x, where R n p x be the R n p x be the partially, जो आपका पार्शियली रिमाइंडर है, ये partially remainder of the series summation a n x और बी एन एक्स का। Then देखिएगा आप नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, जो ये b n plus one x है इसकी सेपरेटली ये जो आपकी टू टर्म्स हैं इनके साथ मल्टीप्लाई कर दीजिए। It means b n plus one x की f n plus one x के साथ फर्स्ट टर्म के साथ मल्टीप्लाई करिएगा एंड इसकी सेकंड के साथ मल्टीप्लाई करिएगा, लाइक दिस। इसकी पहले इसके साथ मल्टीप्लाई करिएगा, then इसके साथ मल्टीप्लाई करिएगा। देखिए मैं इसको यहाँ से रिमूव कर देता हूँ, हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं और स्टेप लिख लेते हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे f of n plus one x into b of n plus one x minus f of n x into b of n plus one x plus f of n plus two x into b of n plus two x minus times f of n plus one x. ये यहाँ पे आप x है, x है तो यहाँ पे भी लिखिएगा x, then b of n plus two x plus up to so on plus f of n plus p x into b of n plus p x minus f of n plus p minus one x into b of n plus p x, is it right. देखिए सेपरेट कर दीजिए आप, इसकी फर्स्ट में इसके साथ मल्टीप्लाई कीजिए, इसकी इसके साथ मल्टीप्लाई, लाइक दिस, ऐसी सारी टर्म्स आपकी मल्टीप्लाई होती जाएंगी। नेक्स्ट स्टेप में देखिए आप क्या करेंगे, बिल्कुल इजी है।
<clears throat> देखिए नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, लाइक टर्म को आप टेक आउट कर लीजिए। देखिए यहाँ पे f of n plus one है, आगे देखिए यहाँ पे भी f of n plus one है, ये वाला बिल्कुल ऐसे ही एफ ऑफ एन है, आगे एफ ऑफ एन होगा, तो लाइक टर्म को आप इक्वेट करते जाइए। देखिए कैसे, यहाँ से आप f of n plus one x को कॉमन ले लीजिए, तो आपका अंदर क्या रह जाएगा, यहाँ पे तो ये रह जाएगा b of n plus one x minus b of n plus two x, is it right? Like this f of n plus one है, एन प्लस टू एक्स कर लीजिए, और अंदर क्या रह जाएगा आपका b of n plus two x minus b of n plus three x. देखिए यहाँ पे टू है, ये टू है, तो यहाँ से एक ग्रेटर ले लीजिए थ्री प्लस, अब देखिए यहाँ पे आप क्या एक कम लीजिए f of n plus p minus one, ठीक है, क्योंकि पी तक गया है उससे एक कम ले लीजिए, और यहाँ पे आप क्या लिखिएगा plus up to so on plus, यहाँ पे लिखिए f of n plus p minus one x into b of, b of n p, n p minus one x minus, देखिए यहाँ से यहाँ टू है तो एक टर्म ग्रेटर है, तो यहाँ पे एक टर्म ग्रेटर कर दे, वन से वन कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे b of n plus p x बच जाएगा, ये आपका जो है लास्ट टर्म होगा। तो इसके बाद एक और टर्म लिखते हैं, क्योंकि लास्ट टर्म नहीं है, ये सेकंड लास्ट है। लास्ट टर्म देखिए f of n plus p होगा x into b of n plus p x minus b of n n plus p. अब देखिए यहां से एक टर्म ग्रेटर लेनी है, प्लस वन इंटू एक्स होगा। I think so यहां तक मैं आपको समझा पाया। देखिए किया कुछ भी नहीं है, लाइक टर्म यानी कि देखिए यहाँ पे f of n plus one था, यहाँ पे था, ये इसका coefficient था, ये इसका coefficient था, ये दोनों तो कॉमन ले लिए, ये दो आपके बीच में बच गए। ऐसे ही आप कैलकुलेशन करिएगा, चलती जाएंगी, लास्ट में ये बन जाएगा। बट आपको पता है कि यहाँ पे देखिएगा, समझिएगा, मैं ये टर्म आपकी रिमूव कर देता हूँ यहाँ से। देखिए <clears throat> यहाँ पे क्या है, हम पहले लेके चले थे कि भाई mod of f of n x is less than some constant like k, भाई ये k से लेस था, तो अगर मैं मोड ऑन बोथ साइड कर देता हूं तो इसका मोड हो जाएगा, यहाँ पे इसका मोड हो जाएगा, सिर्फ पार्शियली रिमाइंडर का मोड करना है, यहाँ पे इसका मोड हो जाएगा, then इसका मोड हो जाएगा, इसका नहीं करना है, पार्शियली रिमाइंडर का मोड करना है। देखिए हमने जब पार्शियली रिमाइंडर का मोड किया है तो यहाँ पे पार्शियली रिमाइंडर का मोड लेस देन के था, तो अब देखिए जब मोड होगा तो ये ग्रेटर देन इक्वल हो जाएगा, क्योंकि जब मोड सेपरेट होता है तो ग्रेटर देन इक्वल टू का साइन आ जाता है। बट आपको पता है ये value के से लेस है, तो अगर मैं यहाँ पे लिख दूं कि इसकी जगह रिप्लेस कर दूं के से, क्योंकि ये value तो लेस ही रहेगी ऑलवेज, ये, ये इसकी value के से लेस ही रहेगी, इसकी जगह के रिप्लेस कर दीजिए, बीच में आपका ये बच जाएगा, फिर इसकी जगह के रिप्लेस कर दीजिए, फिर इसकी जगह के रिप्लेस कर दीजिए, then बीच में आपका ऐसे ही बचता ही चला जाएगा, ठीक है। तो इसके बाद देखिए इसको आपके, बट आप यहां से देखिएगा मैंने क्या बोला था, जो बी एन सीक्वेंस है आपकी बी एन एक्स, वो क्या थी, मोनोटोनिक डिक्रीजिंग थी और कन्वर्ज करती थी जीरो को। लाइक दिस ये सीक्वेंस आप देख सकते हो मोनोटोनिक डिक्रीजिंग है। अगर ये सीक्वेंस आपकी मोनोटोनिक डिक्रीजिंग है तो आपकी फर्स्ट कंडीशन जो एजप्शन था वो वेरीफाई हो जाता है। तो ये मोनोटोनिक यहाँ से क्या हो गई, डिक्रीजिंग हो गई, और ये मोड value लेस देन के है। तो जहां पे भी ये वैल्यूज हैं, देखिए ये value, ये value, मैं इसको तो के रख देता हूं, इस value को के, क्योंकि ये तो ऑलवेज लेस देन के रहेगी। तो मैं इसको अगर के में रिप्लेस कर देता हूं इन वैल्यूज को, तो वहां से वो के कॉमन ले लूंगा, तो आपकी अंदर जो value बचेंगी, देखिए अंदर क्या बचेंगी, यहाँ पे तो बच जाएगी B N plus one X minus B N plus two X plus, next step में क्या बचेगी, देखिए यहाँ पे plus B N plus two X minus B N plus three X plus B N plus three X plus up to so on, plus चलती जाएगी, और जो लास्ट की टर्म बचेगी आपकी, देखिए समझिएगा, जो लास्ट की टर्म बचेगी वो बचेगी आपकी B N plus one X, ये बचेगी आपकी। और यहाँ से अल्टरनेट टर्म आपकी कैंसिल होती जाएगी, देखिए इससे ये कैंसिल हो जाएगी, इससे ये लाइक बीच में कैंसिल होती चली जाएंगी। और यहाँ से समझिएगा आप, देखिए यहां से मैं इसको लिख सकता हूं, क्योंकि ये value इससे लेस है, तो ये value जब मैंने जो ये वैल्यूज है इसकी जगह के रिप्लेस किया तो मैं लेस का साइन लगाऊंगा, क्योंकि जो के था वो सारी के सारी मोड वैल्यूज को रिप्लेस किया था, तो यहाँ पे के लगा दूंगा, ठीक है। बट आपको पता है B N plus one X एक ये है एक ये है, तो आप लिख सकते हो two times B N plus one X, आप इसको ऐसे लिख सकते हो। I think so यहां तक मैं आपको समझा पाया। अब देखिए मैं इसको रिमूव कर देता हूं यहां से, <clears throat> बिल्कुल इजी है, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। हमने क्या बोला था, हमने बोला था कि भाई जो सीक्वेंस थी क्या, जो सीक्वेंस थी बी एन एक्स, जो आपकी <clears throat> ये सीक्वेंस थी, ये किसको कन्वर्ज कर रही थी, converges to zero, B converging to zero. भाई ये सीक्वेंस आपकी जीरो को कन्वर्ज कर रही थी। अगर ये सीक्वेंस आपकी जीरो को कन्वर्ज कर रही थी then mod of B N X की जो मोड value है वो लेस होगी एप्सिलॉन बाय टू के से। आप कहोगे कि भाई टू के क्यों रखा है, क्योंकि मैंने तो सिर्फ एप्सिलॉन value चाहिए यहाँ पे, इसलिए मैंने इसको ये एप्सिलॉन बाय टू के रख दिया है। अब देखिए आप समझिएगा, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे जो बी एन एक्स है आपका, उसको आप रिप्लेस कर सकते हो this one also equal to, जो ये value है this one also equal to R N P X है आपकी, मोड value के इक्वल है और ये इससे लेस है, बट ये किसके इक्वल थी, ये इसके इक्वल है, तो यहाँ पे लिख सकते हैं R N P X is equal to, अब देखिए के के टाइम्स, बट जो एन प्लस वन है, यहाँ पे बी एन प्लस वन है, B N plus one X लिया है, वो less than epsilon by two K है, तो यहाँ पे ये आपका टू है, ये यहाँ पे आ जाएगा। जो ये value है B N plus one X की, ये किससे लेस है, एप्सिलॉन बाई टू के से है, तो यहाँ पे लिख सकते हैं this one less than epsilon by two K. अब देखिए टू के टू ये पूरा टर्म कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ से आपका क्या बच जाएगा, R N P, R N P X is less than epsilon. देखिए यहाँ से आर एन पी एक्स जो पार्शियली रिमाइंडर था उस सीरीज का हमने लेस देन एप्सिलॉन proof कर दिया, और एप्सिलॉन क्या है, सम पॉजिटिव क्वांटिटी है, बिल्कुल स्मॉल है, तो यहाँ से जो Dirichlet's test है इसका proof हो जाता है। तो इसके, अ, आई के बटन पे मैंने Abel's test का आपको जो है proof, अ, जो है वहाँ पे आपको गिवन है, अगर वो देखना है तो आई के बटन पे जाइए, वहाँ से आप देख लीजिए। नेक्स्ट वीडियो में मैं जो Abel's test कराया था मैंने उसके कुछ सम्स कराऊंगा बिल्कुल इजी वे से, जो आपके एग्जाम में पूछे भी गए हैं। तो बने रहिए मेरे साथ Mohansirlecture01। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आए तो प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you for watching my video.